14 मई से 30 दिन तक ग्रहों का ऐसा रहेगा हाल 12 राशियों पर 30 दिन तक देखेगा प्रभाव सूरे का व्रिशब राशी में होगा प्रवेश कुनली टीवी के सभी दर्शकों को मेरा यारी गुर्मीत वेदी का नमस्कार हमारे जोतिश में आत्मा का प्रटीक माने जाने वाले ग्रहों के राजा सूरे 14 मई को सुबा 11 बच कर 15 मिनट पर अपनी उच मेश राशी से निकल करके शुकर की व्रिशब राशी में गोचर करने जा रहे हैं और फिर वो 15 जूम तक इसी राशी में गोचर करने के बाद बुद की मिथों राशी में गोचर करने लगेंगे सुरे देव जब 14 मई को व्रिशब राशी में आएंगे तो उस दिन व्रिशब सक्रांती भी होगी हिंदु धरम में सक्रांती का बहुत महत्तव होता है इस दिन सुर्य पूजा का भी विशेश महत्व हमारे शाष्त्रों में बताया गया है इस दिन सुर्योदे के समय सुर्य को अर्ग देने से बगवान सुर्य नरैंड की विशेश किरपा लोगों पर होती है साथ ही सुर्या आराधना करने से सुर्या ग्रह से समंदित जो हमारी कुंडली में दोश होते हैं वो भी दूर होते चले जाते हैं और हमें यश कीर्थी और वेभव की प्राप्ती होती है माय कुलिटी वी के धर्शकों को बताना चाहूंगा कि शाश्तरों में वरिशव सक्रांती को मकर सक्रांती के समान बताया गया है इस दिन पूजा पाठ जब तप और दान का विशिश महत्व बताया गया है शास्तरों के अंसार सक्रांती के दिन किसी पवित्तर नदी या सरोबर में या किसी जलकुंड में शनान करने से सभी तीर्थ सलों के समान जो है वो पुन्या हासिल होता है विरिशब सक्रांती जो है वो जेश्ट महिने में आती है और इसी विहने सुर्या रोहनी नक्षत्तर में रहते हैं और नो दिन तक गर्मी वढ़ाते हैं जिसे नब तपा भी कहा जाता है विरिशब से करांती में ही गर्मी अपने पूरे योगन पर होती है इसलिए इस दोरान अनदान वजलदान का विशिश महत्त बताया गया है मैं कुंडली टीवी के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि हमरे जोतिश में और शाष्तरों में सुर्या को आत्मा का कारक होने के साथ साथ हमरे मान सम्मान का परतीक भी मान गया है जिस विक्ति की कुंडली में सुर्या मजभूस सिति में होता है उसे समाज में यश्य और मान क की प्राप्ति होती है समरिद्धी की प्राप्ति होती है सुर्य एक ऐसा ग्रह लें जरो yourselves सभी घ्रहों में अधिपति है इस कारण उनका जो राशी करव्रतन है ़ो कर अधिकर के सभी राशियों को परभवित प्रशाशन या कर देव को प्रत्यक्ष देबता भी कहा जाथा इसलिए हमें परतिदिन दर्शन देते हैं धार्विक माननेताओं कि अगर हम माने तो जो सुर्य वो ताकत के अधिकार के यश के नोकरियादी के देवता हैं इनकी पूजा अगर विदी विधान से करते हैं तो उप्रोग्त सभी मनो कामनाय पूरी होती है मैं कुल्ली टीवी के धर्शकों को बताना चाहूंगा कि सकरांती का जो वरत है वो बहुत लाबकारी माना गया है इस दिन वरत रखने से सभी मनो कामनाय पूरी होती है और जीवन में यश वैबव की प्राप्ती होती है इस दिन बगवान शिव के रिशव रूप रिशव रुदर सब रूप और सुरया बगवान की अराधना की जाती है और इसे बहुत ही शरेकर माना गया है 14 मई को जब सुर्य वरिशव राशी में आएंगे और एक महिना यहां गोचर करेंगे तो सभी 12 राशी यह से परभावित होंगी सभी 12 राशीयों पर क्या इफेक्ट पड़ेगा मैं इसके बारे में विस्तार से कुन्लिटी भी के दर्शकों को बताना चाहूंगा शुरुआत करते हैं मेश राशी से मेश राशी वालों को अपने कारेक शेतर में आगे बढ़ने के कई वाके मिलेंगे विद्यार्थियों के लिए भी यह गोचर बाद बढ़िया रहने वाला है लेकिन सेहर से जुड़ी छोटी मोटी परशानिया आपको परशान कर सकती है विरिशव राशी जिसमें अब सुरे को गोचर होने वाला है विरिशव राशी वालों के खर्चों में थोड़ी विद्धी हो सकती है आपको अपने व्यवहार में सुधार लाना होगा वरना जीवन साथी के साथ थोड़ा समंदों में तलखी आ सकती है कारेक्षेतर में आपको और अधिक प्रयास करने होंगे और जो लोग कारोबार से जुड़े हैं उनको सुरेक इस गोचर के दोरान काफी फाइदा होगा सेहत का खयाल रखे मिथो लाशी के जापकों को अपनी टेलेट दिखाने का परतिबा दिखाने का मौका मिलेगा अचानक से कोई ऐसा अपसर भी मिल सकता है जो आपको आगे बढ़ने में साहे को और आपको इस मौके का लाब उठाना चाहिए रिष्टेदारी में आपको थोड़ा समझदारी से काम लेना होगा सेहत से जुड़ी कोई समस्या हो सकती है करक राशी वालों के लिए सुरे का ये गोचर बहुत ही लाबकारी रहने वाला है इस दोरान आपकी कई इच्छाएं पूरी होंगी इस अब्दी में आर्थिक लाब होने की भी पूरी समभावना है आपको investment से भी लाब होगा निवेश से भी लाब होगा और आप अपनी आय बढ़ाने की भी पूरी कोशिश करेंगे आपको किसी सरकारी माध्यम से भी लाब मिल सकता है अगर हम सिंग राशी वालों की बात करें तो सिंग राशी वालों को अपने कारे क्षेतर में तरक्की मिल सकती है कारोबार जुड़े लोगों के लिए ये समय बहुत बढ़िया रहने वाला है इस दोरान आपका confidence लेवल बढ़ेगा परिवारिक बातावन जो है वो बहुत सुहाग पूर्ण बहुत खुशाल रहेगा सुर्य की दृष्टी आपको परसिद्धी मान समान दिलाएगी और स्वास्थे के लिहाज से भी सिंग राशी वालों के लिए समय अनुकूल रहने वाला है कन्यराशी वालों की बात करें तो कन्यराशी वालों का समाज में रुत्बा बढ़ेगा मान समान बढ़ेगा वदेश से जुड़ा ब्यापार करने का कोई अफसर आपको प्राप्त हो सकता है सुर्य के गोचर के कारण आपके अध्यात्मिक शेतर में भी रुची बढ़ सकती है और आप अध्यात्मिक वा समाजी कतिविदियों में बढ़ चड़ करके भाग लेंगे आर्थिक रूप से गोचर आपके अच्छा रहने वाला है तोला-राशी वालों को थोड़ा सा सजेत रहना होगा स्वास्ते समंधी कोई परिशानिயा हो सकती है या आप किसी संक्रमन का शिकार हो सकते है आपको अपनी सेत का खास खाया रखना होगा किसी नए प्रोजेक्ट में इंवेस्टमेंट के लिए अभी थोड़ा सबचना होगा थोड़ा समय तल ना होगा और सञजेदारी में अगर आपको काम कर रहे हैं तो आपको फाइदा होगा वरिष्चक राशी की बात करें तो वरिष्चक राशी वालों के लिए सुरे का ये गोचर बहुत ही शांदार रहने वाला है इस गोचर के दोरान जो लोग व्यवसाई कर रहे हैं बिजनस में हैं उनको जबरदस्ट फाइदा होने की उमीद है आपको विवाहिक जीवन में भी काफी आपका शांती पूरण महल रहेगा सुहारद पूरण महल रहेगा लेकिन आपको अपने एहंकार को खुद पर हावी होने नहीं देना है कारेक्षितर में थोड़ा उच्चा अदिकारियों के साथ ऑफिसर्स के साथ थोड़ा आपको डिफरेंसिज हो सकते हैं मत भेद हो सकते हैं आपको अपनी वाणी पर नेंतर रखना होगा धनुर आशी वालों के लिए सुर्य का ये गोचर बहुत बढ़िया रहने वाला है इस गोचर के दोरान आप अपने विरुदियों पर विजे हासिल करेंगे आपका मान समान बढ़ेगा और जो विद्यार्थिक कम्पिटीटव एक्जाम की तेहरी कर रहे हैं मकर राशी वालों के लिए ये सुर्य का जो गोचर है कुछ शारीरिक समस्याय ला सकता है वेवसाइक रूप से भी आपको थोड़ा धैर्या से काम लेना होगा अचानक धनलाब भी संबव है विवाहित जीवन अच्छा रहेगा और आपकी समाजिक स्थिती में भी सुधार आएगा कुम्प राशी वालों को इस दोरान थोड़ा चोकस रहना होगा वाद विवाद से बचना होगा परिवार के सदस्यों के बीच कुछ मन मुटाब हो सकता है और विवसाय में आपको लाब होने के योग बन रहे हैं मीन राशी वालों के लिए ये जो गोचर है ये मिला जूला रहने वाला है जीवन साथी के साथ समाने रहेंगे आप धारमी गतिविदियों में भी भाग लेंगे दोस्तों और परिवार के लोगों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा परियुजनाओं का नितरतब करने के लिए आपका ये समय बहुत बढ़िया है आपको स्वास्थे के लिहाज से अपना और परिवार के सदस्यों का खयाल लखना होगा चलते चलते मैं एक बार फिर से आपको बताना चाहूंगा कि चोदा मई को विरिशप सकरांती है आज की पोश्ट में बस इतना ही मैं गुर्मीत बेदी इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद